Jay Shiv Guru Ghar ka khana withartidevi channel में आप सबका स्वागत है। आज हम Paneer से बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनाएँगे। इसे बनाना बहुत इजी है और ये बहुत टेस्टी भी बनता है। Paneer से मिठाई बनाने के लिए हम सबसे पहले चीनी को ग्राइंड करके पाउडर बना लेंगे। दूध को बॉयल करके इसे हम नींबू के रस से Paneer बना लेंगे। इसे विनेगर रखकर भी Paneer बना सकते हैं। अब Paneer हमारा बन गया है। अब हम एक कॉटन का कपड़ा लेंगे और इसमें ये Paneer को रखकर सारा पानी निकाल लेंगे। और तो इसे नॉर्मल पानी से भी हम Paneer को साफ़ कर लेंगे, जिससे खट्टापन हट जाएगा। अब Paneer हमारा बन गया है। अब हम इसे थाली में रख लेंगे और चीनी का पाउडर मिक्स करके हाथ से अच्छा से मिक्स कर लेंगे। अब ये मिक्स हो गया है। अब हम इसे कढ़ाई में रखकर एक दो मिनट भून लेंगे। अगर इसे Pera बनाएँगे तो इसे एक ही दो सेकंड बस हल्का सा गरम करके और हाथ से Pera बना लेंगे। ज़्यादा भुना जाने से इस तरह का मिठाई बन जाता है और ये बहुत टेस्टी लगता है। Paneer का हमारा ये recipe आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।